आज के इस महत्वपूर्ण आर्टिकल में हम आपको Mazagon Dock share price target company का विस्तार में चर्चा करेंगे। देखा जाए तो ये कंपनी पिछले कुछ महीनों से काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है, जिसका मुख्य कारण है कि इस कंपनी का बेहतरीन रिटर्न देखा जाए तो ये कंपनी पिछले एक वर्षों में 170 प्रतिशत से भी ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है और पिछले पाँच वर्षों में ये कंपनी 2200 प्रतिशत से भी ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है। इसके कारण ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा चर्चा में है। यदि आप इस कंपनी में निवेश करना चाहते हैं तो यह महत्वपूर्ण आर्टिकल आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है, क्योंकि आज इस महत्वपूर्ण आर्टिकल में हम इस कंपनी का फंडामेंटल तथा टेक्निकल एनालिसिस के माध्यम से यह बताने का प्रयास करूंगा कि यह भविष्य में किस प्रकार का रिटर्न दे सकता है। Mazagon Dock कंपनी का स्थापना 1934 में हुआ था। इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। वर्तमान समय में इस कंपनी का एमडी सीईओ संजीव सिंघल जी है। 1960 में भारत सरकार ने इस कंपनी को अपने अधीन कर लिया था। है ये कंपनी भारत वायु सेवा में काफ़ी ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है, जिसके कारण भारत सरकार इस कंपनी पर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दे रहे। कंपनी का मुख्य कार्य पुरानी जहाज को रिपेयर करना तथा नई जहाज को तैयार करना, जिससे हमारे सैनिक आसानी से किसी भी जंग को जीत सकें। इसके साथ ही कंपनी पनडुब्बी एवं युद्धपोत का निर्माण भी करता है। Mazagon Dock का स्थापना 1934 में हुआ था। मुख्यालय Mumbai Maharashtra. MD CEO Sanjeev Singhal ji. PE ratio इक्यावन दशमलव दो शून्य। मार्केट कैप निन्यानवे दशमलव एक सात छः करोड़। इंडस्ट्री पी ए पचास दशमलव आठ दो। डेट टू Equity शून्य दशमलव शून्य शून्य। रियो इकतीस दशमलव शून्य दो प्रतिशत। एप्स टी टी एम छियानवे दशमलव शून्य चार। फेस वैल्यू दस। Mazagon Dock fundamental analysis. आप जब भी किसी भी कंपनी में निवेश करें तो सबसे ज़रूरी यह होता है कि आप उसे कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस एकदम विस्तार से करें ताकि आपको भविष्य में नुकसान होने का संभावना ना हो सके। वर्तमान समय में देखा जाए तो कंपनी का मार्केट कैप निन्यानवे दशमलव एक सात छः करोड़ है। इसके साथ ही देखा जाए तो इसका पीई रेशियो इक्यावन दशमलव दो शून्य तक मौजूद है। साथ ही कंपनी ने रियो इकतीस दशमलव शून्य दो प्रतिशत का है। वर्तमान समय में देखा जाए तो ये कंपनी बिल्कुल कर्ज मुक्ति कंपनी है, जिसके कारण ये लगातार ग्रोथ करता हुआ नजर आ रहा है और भारत सरकार भी इसको ग्रोथ करने में काफ़ी ज़्यादा सहायता कर रहा है। कंपनी ने प्रति तिमाही वर्ष में अपने प्रॉफिट का 20 प्रतिशत से भी ज़्यादा का प्रॉफिट किया है। दिसंबर 2023 में इसका टोटल प्रॉफिट 600 करोड़ रुपए के आसपास था और इस स्थिति माही महीने में लगभग 650 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट कर चुका है।
आप इस चित्र के माध्यम से देख सकते हैं कि यह कंपनी फंडामेंटल काफ़ी ज़्यादा मजबूत नज़र आ रहा है। साथ ही आप देख सकते हैं कि कंपनी पर वर्तमान समय पर बहुत ही काम कर्ज मौजूद है, जिसके कारण ये कंपनी और भी अच्छा रिटर्न देने का कार्य कर रहा है। साथ ही देखा जाए तो कंपनी प्रतिवर्ष अपने इन्वेस्टर को एक अच्छा डिविडेंड के रूप में भी कुछ हिस्सा दे रहा है। Mazagon Dock share for long terms. 2024 के शुरुआत से ही आप देख सकते हैं कि जितने भी डिफेंस सेक्टर से जुड़ी कंपनियां हैं वह काफ़ी तेज़ी से ग्रंथ करते हुए नजर आ रहा है। उनमें से ये भी एक कंपनी है जो डिफेंस सर्विस से ही जुड़ा हुआ है, जिसके कारण इस कंपनी में काफ़ी ज़्यादा उछाल देखने को मिल रहा है। देखा जाए तो कंपनी ने पिछले पाँच वर्षों में ही 2200 प्रतिशत से भी ज़्यादा का रिटर्न दे चुका है और भारत समेत विदेशी इन्वेस्टर भी अपनी तरफ आकर्षित करने में कामयाब साबित हो रहा है। यदि आप इस कंपनी में एक लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलने का उम्मीद बताया जा रहा है। भारत के बड़े बड़े एक्सपर्ट का यह मानना है कि आप डिफेंस सर्विस में एक लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करें, क्योंकि भारत सरकार ने भी डिफेंस सर्विस पर काफ़ी ज़्यादा फोकस किया है पिछले कुछ वर्षों से। Mazagon Dock share target next week. अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो इस कंपनी में आप छोटे स्टॉप लॉस के सहारे से कर सकते हैं, क्योंकि देखा जाए तो कंपनी पिछले सप्ताह में काफ़ी अच्छा रिटर्न देते हुए नजर आया है। अगर इसकी टारगेट की बात करें तो इसका पहला टारगेट 4950 तथा दूसरा टारगेट 5000 रुपये के आसपास हो सकता है यदि आप सिम ट्रेडिंग करते हैं तो। पहला टारगेट 4950, दूसरा target 5000। Mazagon Dock share price target 2025। जैसा कि आप जानते हैं, भारत सरकार ने डिफेंस सर्विस को मजबूत करने के लिए अलग अलग देशों से हथियार देश में मांगना शुरू कर दिया है, जिसके कारण हमारा डिफेंस सर्विस का भी ज़्यादा मजबूत नज़र आ रहा है और इस साथ ही देखा जाए तो मजबूत होने में इस कंपनी का भी बहुत ही बड़ा भागीदारी भी नज़र आ रहा है, जिसको देखकर एक्सपर्ट का यह मानना है कि आने वाले वर्ष Mazagon Dock share price target 2025 में इसका पहला टारगेट 5500 तथा दूसरा टारगेट 6000 रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है। पहला टारगेट 5500, दूसरा target 6000। Mazagon Dock share price target 2026। Company के शानदार प्रदर्शन के कारण कंपनी ने बावन सप्ताह न्यूनतम एक हज़ार सात सौ चौदह दशमलव शून्य पाँच रुपये तक तक गया था तथा बावन सप्ताह उच्चतम पाँच हज़ार आठ सौ दशमलव शून्य शून्य रुपये तक ट्रेड करता हुआ नजर आया था। कंपनी ने अपने अच्छे प्रदर्शन के कारण पिछले तिहाई वर्ष में 650 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का प्रॉफिट किया था। साथ ही इसका टोटल रेवेन्यू 3500 करोड़ रुपए के आसपास मौजूद था।
इतना बेहतरीन प्रदर्शन को देखते हुए एक्सपर्ट का यह मानना है कि आने वाले वर्ष Mazagon Dock share price target 2026 में इसका पहला टारगेट 7200 तथा दूसरा टारगेट 8000 रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है। पहला टारगेट 7200, दूसरा target 8000। Mazagon Dock share price target 2028। अगर हम इस कंपनी की इन्वेस्टर की बात करें तो वर्तमान समय में सबसे ज़्यादा प्रमोटर इन्वेस्टर मौजूद है, लगभग चौरासी दशमलव आठ तीन प्रतिशत के आसपास। साथ रिटेलर इन्वेस्टर भी ग्यारह दशमलव आठ नौ प्रतिशत के साथ अपना भागीदारी बने हुए हैं। देखा जाए तो इस कंपनी में फॉरेन इन्वेस्टर भी दो दशमलव चार चार प्रतिशत तक निवेश किए हैं। साथ ही भारत की म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर भी एक प्रतिशत के साथ अपना हिस्सेदारी बनाए हुए। बढ़ती हुई रिटेलर इन्वेस्टर की संख्या को देखकर इन्वेस्टरों का यह मानना है कि आने वाले वर्ष Mazagon Dock share price target 2028 में इसका पहला टारगेट दस हज़ार रुपये तथा दूसरा टारगेट बारह हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल सकता है। पहला टारगेट दस हज़ार, दूसरा target बारह हज़ार। Mazagon Dock share price target 2030। Bharat को मजबूत करने के लिए हमें डिफेंस सेवा को काफ़ी ज़्यादा मजबूत करना होता है, तभी जाकर हमारा देश मजबूती के साथ किसी भी देश से युद्ध करने के लिए तैयार रहता है, जिसके लिए हमें थल सेवा एवं वायु सेवा का बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होता है। और यह कंपनी पनडुब्बी जहाज एवं वायु में उड़ने वाली जहाज का भी निर्माण करता है, जिसके जरिए हमारा डिफेंस सर्विस और भी ज़्यादा मजबूत होता जा रहा है। अगर कंपनी इसी प्रकार ग्रोथ करता रहा तो आने वाले वर्ष Mazagon Dock share price target 2030 में इसका पहला टारगेट चौदह हज़ार रुपये तथा दूसरा टारगेट सोलह हज़ार रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है। पहला टारगेट चौदह हज़ार, दूसरा target सोलह हज़ार। Mazagon Dock share price target 2035। यदि आप इतने लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये कंपनी आपको काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड दे सकता है, क्योंकि कंपनी ने कुछ ही वर्षों में अपने इन्वेस्टर को काफ़ी अच्छा रिटर्न देते हुए नजर आया है, जिसे देखकर भारत में प्रमोटर इन्वेस्टर की संख्या में काफ़ी ज़्यादा वृद्धि देखने को मिला था। एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि आने वाले वर्ष Mazagon Dock share price target 2035 में इसका पहला टारगेट बीस हज़ार तथा दूसरा टारगेट पच्चीस हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिल सकता है। पहला टारगेट बीस हज़ार, दूसरा target पच्चीस हज़ार। Mazagon Dock share price target 2040। यदि आप इतने लंबे समय के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये कंपनी आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न दे सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दो कि भारत के बड़े बड़े इन्वेस्टर एवं विदेशी इन्वेस्टर का यह मानना है कि आप जब भी निवेश करें किसी भी कंपनी में तो 10 वर्ष से लेकर 15 वर्ष के लिए ही करें।
यदि आप इतने लंबे समय के लिए निवेश करते हैं तो आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न मिल सकता है। यदि हम बात करें आने वाले वर्ष Mazagon Dock share price target 2040 की, तो इसका पहला टारगेट तीस हज़ार रुपये तथा दूसरा टारगेट पैंतीस हज़ार रुपये के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आ सकता है। पहला टारगेट तीस हज़ार, दूसरा टारगेट पैंतीस हज़ार। डिस्क्लेमर, आपने जो न्यूज़ पढ़ी उसका मकसद केवल आपको जानकारी देना है। हमारी channel equity news stock market के कंपनी की latest news, bonus, dividend, IPO की इंफॉर्मेशन देने का काम करती है। भारतीय Share Market जोखिम के अधीन होता है, जिसे आपका आर्थिक नुकसान हो सकता है, जिससे निवेश करने से पहले किसी विशेष सलाहकार की सलाह लेना आवश्यक है और हमारी चैनल सेबी द्वारा रजिस्टर्ड भी नहीं है।